रूस और यूक्रेन के बीच जंग की आशंका तेज है तो चिंता भारत को भी है। कूटनीतिक, सामरिक और आर्थिक दृष्टि से भारत के लिए इस जंग के क्या मायने हैं, देखिए इस report के जरिए।
ये दो महीने पहले की तस्वीर है जब व्लादिमीर पुतिन कोरोना महामारी के बीच दूसरी बार रूस से बाहर निकले थे। व्लादिमीर पुतिन ने कुछ घंटों की इस यात्रा के जरिए बता दिया कि भारत उनके लिए कितना अहम है। इसी तरह की गर्मजोशी पिछले साल सितंबर महीने में देखने को मिली, जब राष्ट्रपति के तौर पर जो बाइडेन से पहली बार पीएम ने मुलाकात की थी। इस दौरे में जिस तरह से बाइडेन ने पीएम को गले लगाया, उसने बाइडेन प्रशासन में भारत से रिश्तों पर उठ रहे सवालों को एक झटके में खत्म कर दिया। भारत को अगर चीन का सामना करना है तो उसके लिए अमेरिका के साथ साथ रूस के साथ भी साझेदारी की जरूरत होगी। इसीलिए इस विवाद पर भारत के विदेश मंत्रालय ने बहुत सदी प्रतिक्रिया दी।
Uh, somebody said, uh, what, what do we know? No, the more important thing, what can I share with you?
हम राजनयिक बातचीत के जरिए जल्द तनाव को खत्म करने और मुद्दे का हल करने के समर्थक हैं।
I, I, mean, I may not know more than that. Um, I think let me just, let me just briefly uh, say that our position has been clear and consistent.
Minsk समझौते को लागू करने को लेकर कुछ स्वागत योग्य कदम उठाए गए हैं।
You would have seen our statement at the United Nations Security Council a few days ago. Uh, External Affairs Minister spoke at length uh, during his visit to Australia in response to, I think, a number of questions and even otherwise.
America और रूस के बीच संतुलन बनाए रखने की कोशिश में ही भारत ने इकतीस जनवरी को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में यूक्रेन तनाव पर चर्चा के लिए होने वाली वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। लेकिन जब चर्चा हुई तब वहां मौजूद भारत के प्रतिनिधि ने इस तनाव को कम करने और क्षेत्र में स्थायी शांति और स्थिरता की अपील की। इसी तरह नवंबर दो हज़ार बीस में यूक्रेन क्रीमिया में कथित मानवाधिकारों के उल्लंघन के मामले में यू एन में एक प्रस्ताव लाया गया। उस वक्त भारत ने इस प्रस्ताव के खिलाफ वोट किया। इससे पहले दो हज़ार चौदह में मनमोहन सिंह की सरकार ने क्रीमिया को मिला लेने के बाद रूस पर लगाए गए पश्चिमी प्रतिबंधों का विरोध किया था। लेकिन अब हालात जंग के बने हुए हैं। अमेरिका और रूस खुलकर एक दूसरे का मजाक उड़ा रहे हैं।
नाटो के जनरल सेक्रेटरी के बयानों का हमने अभी पता नहीं लगाया और ना ही हमें उसमें कोई दिलचस्पी है। वो ऐसे व्यक्ति नहीं हैं जिनकी बातों को गंभीरता से लिया जाए। वो पहले से ही नाटो के नाकाम सेनापति हैं। इसलिए यदि हमारे पश्चिमी साथी इसके लिए तैयार हैं तो हम एक गंभीर वार्ता करेंगे।
रूस दावा कर रहा है कि नाटो की सदस्यता का झांसा देकर अमेरिका यूक्रेन को बरगला रहा है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन को आगाह भी किया है कि वो नाटो में शामिल होने का सपना देखना छोड़ दे। यही विवाद की जड़ है।
रूस ने यह दावा किया है कि क्राइमिया में एक मिलिट्री ड्रिल, एक युद्धाभ्यास के बाद उसके सैनिक अब वापस लौट रहे हैं, लेकिन अमेरिका का यह दावा है कि रूस केवल छलावा कर रहा है, दिखावा कर रहा है। क्राइमिया से भले ही कुछ सिपाही वापस गए हो, लेकिन बेलारूस की सीमा पर एक लाख से सैन, ज्यादा सैनिक अभी भी तैनात हैं। आप ये सोचेंगे कि भारत से लगभग पांच हज़ार किलोमीटर दूर इस खबर का क्या असर होगा भारत के लोगों पर। रूस भी भारत का बहुत अच्छा मित्र है, यूक्रेन भी भारत का बहुत अच्छा मित्र है और अमेरिका भी भारत का एक बहुत अच्छा मित्र है। ऐसे में इन तीनों के बीच अगर तनाव होता है तो इससे भारत पर असर बुरा ही होगा, यह साफ है।
सवाल यह है कि अगर जंग हुई तो क्या भारत निष्पक्ष रह पाएगा? इस सवाल पर पूर्व राजनयिक अनिल त्रिगुणायत कहते हैं,
आप कोई साइड लेने के पक्ष में इस तरह से ओपनली नहीं है, लेकिन भारत एक रोल अदा कर सकता है कि रूस और अमेरिका के बीच में एक किसी तरह की मीडिएशन में आ जाए, किसी तरह का एक मैसेज मैसेंजर जिसको कहते हैं दोनों के बीच में, ताकि अगर उनके बीच की जो गहर परेशानियां हैं या जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, क्या उसमें भारत को मदद कर सकता है। लेकिन साथ ओपनली साथ लेगा इस बात पे मुझे डाउट है। तो अगर भारत इसमें कोई मदद कर सकता है तो वो जरूर करेगा, लेकिन यह है कि देखिए लड़ाई कोई नहीं चाहता है और लड़ाई से कोई अंतिम समस्या भी हल नहीं होती है, क्योंकि वो हमेशा एक कॉन्फ्लिक्ट फ्रोजन रह जाएगा या एक साइड उसमें हमेशा परेशान रहती है। इसलिए डायलॉग के जरिए, डिप्लोमेसी के जरिए अगर कोई सोल्यूशन मिलता है तो वो एक सबसे अच्छी बात होगी और मैं समझता हूँ भारत का उसमें योगदान होना जरूरी है।
तो जंग के हालात में भारत की भूमिका बड़ी हो जाएगी। जानकार मानते हैं कि मोदी सरकार के लिए युद्ध होने पर दोनों महाशक्तियों से रिश्तों का इस्तेमाल शांति के लिए करने का विकल्प होगा। कीव से राजेश पवार के साथ गौरव सावंत, यूक्रेन, आज तक।